तो आज हम आपका यहाँ पर प्रोपर सलेबस डिसकस करने वाले हैं जो कि आपका ओफिशल सलेबस है दिसंबर दोहजार चोबिस को लेकर और कोशन पेपर आपका यहीं से बनेगा इसी सलेबस से बनेगा किस टोपिक पर ज्यादा फोकस करना है कौन सा टोपिक पढ़ेंगे हम किस प्रकार से क्या सारी चीज़े रहेगी उसे हम यहाँ पर डिसकस करने वाले है तो जो भी नया हो चैनल के साथ तो चैनल को सब्सक्रा ठीक है, Child Development and Pedagogy, यह जो आपका syllabus है, यह आपका paper first के लिए class 1 से लेकर आपका class 5 तक, जिसे आपका primary stage के नाम से जाना जाता है, मतलब primary के लिए होता है, जो आपके first class से लेकर fifth class के बच्छे है, PR ठीक है, उन्हें पढ़ाने के लिए आपका CTAT paper first clear होना जरूरी है, तो अगर हम बात करें इसमें, तो इसमें जो आपकी CDP आती है, जो कि हम आपको पढ़ाएंगे CDP, वो आपके आती है total 30 number की, ठीक है, 30 question और 30 number, मतलब एक question एक number का आपका CTAT में पोछा जाता है, और बहुते बच्छों को यही नहीं पता negative marking इसमें होती है, या फिर नहीं, तो याद रख ना, इसमें किसी भी परकार की negative marking नहीं होती, आपको 1.500 question मिलते है, और 1.500 के 1.500 जो आपको करके आने है, तो अगर हम बात करें आपका यहाँ पर, इसमें जो आपका सबसे पहला topic है, वो है आपका यहाँ पर 15 number का, ठीक है, आप यह कहोगे, इसका जो पहला topic है, और जो की स सबसे important है, सिर्फ यह अच्छे से cover गर लो, तो अभी आपको problem नहीं आने वाली, यह plus आपका है, पर PYQ, ठीक है, बस, यह आपका main कह सकते हो, सबसे जादा important, इसे तो छोड़के ही नहीं जाना, तो सबसे पहले गर हम बात करें, इसमें आता आपका child development, मतलब बाल विकास, एक तो हता है विकास, एक हता है आपका बाल विकास, तो सिर्फ इसमें बाल विकास आएगा, ओभी primary school child, ठीक है, सिर्फ primary बच्चों के according आपसे पूछा जाएगा, तो इसका जो सबसे पहला concept है, important है, वो क्या है, आपका concept of development, ठीक है, विकास क्या है, प्लस आपको relationship सी बतान है, हर बार का, आगे आपका यहाँ पर हैडिडिटी और आपका environment, ठीक है, यह आपका तीसर टोपिक है, यह आपका important है, ठीक है, हाँ से एक यह दो question बनता है, pedagogical question भी हाँ से बना लिए जाते है, तो यह आपके आपर तीन है, पहला क्या है, development और learning, दूसरा क्या है, आपका development के आपके principles और आपका हैडिटी और environment, मतलब आपका वनसानुगत और आपका परियावरन, यह तीन topic important है, और इतना भी नहीं है, कि आप यह कई दिनों में करोगे, यह topic तीनों ही, अच्छे से करोगे तीन ही दिन का काम है, आगे बात करेंगे, socialization, process, मतलब आपका समाजी कर इसमें आपका social world की बारे में पूछा जाता है, children और teacher, parents और peer, यह तीन important है, आगे आपकी यह theory, जो कि सबसे ज़्यादा पूछी जाते हैं, इनके अलावा कोई theory आती ही नहीं है, में जो है आपकी प्याजे, कोलबर्ग और वाइगोस की इन तीनों को गोट के पीलो, कहते है इनने विलकुल घोट के पीना, आपका काम है, ठीक है, इनका पूरा पूछा जाएगा, theory क्या है, main concept क्या, stage क्या थी, क्यों इनोंने अपनी theory दी, किस basis पर दी, हर एक point जो हैं से पूछा जाता है, अब है आपका concept of आपका child-centered and progressive education, progressive education, परगती सील शिक्सा, यहां से भी आप करेंगे, आपका है, critical perspective, ठीक है, इसमें क्या है, आपका critical thinking की बात करना चारे, किसके base पर आपका intelligence, ठीक है, intelligence की बुद्धी का भी एक question आ जाता है, ठीक है, बुद्धी के ओपर भी एक question आ जाता है, इस बार आपकी प्राकृतिक बुद्धी से पूछा गया था, ठीक है, natural intelligence से related आपका question आया था, आगे है आपका multi-dimensional intelligence, ठीक है, बहु कारक बुद्धी सी दांती ये भी question बनता है, ठीक है, यही से आपका question बना था, आगे language and आपका thought, ठीक है, language और विचार, इसके उपर आपके दो question बने थे, एक आपका बना था, वाई गोस्की का, दूसरा बना था वाई गोस्की और प्याजे दोनों को mix करके, तो यह इस बार आपके दो question बने गए, आगे बात करेंगे आपका gender, gender से आपका एक ही question आया था, ठीक है, gender बहुत ही कहोगे, तो आप यह एक घंटे में आराम से cover करोगे, इतना detail में topic नहीं है, ठीक है, इसमें roles पूछ लेगा, बायस पूछ लेगा, ठीक है, educational में जो है, इसका main purpose क्या, यह चीजे पूछी जाती है, आगे आपका, again important, वो है आपका individual differences, individual differences से question बनते है, हर बार बनेंगे, और जब तक आपका यह चीजे चलेगी, तब तक individual differences से आना ही है, क्योंकि क्या है, सब में विभिनता है, यह ना सि diversity होती है, ठीक है, caste, gender, इन सब के रोल को देखकर teacher, as a teacher, आप किस परकार से पढ़ाऊगे, आगे है आपका यहाँ पर assessment for learning, assessment of learning, ठीक है, और आपका school based assessment, continuous, comprehensive evolution मतलब का CCE, यह तीन topic है, ठीक है, इनका पूछेगा, एक क्या है, आपका assessment for learning, दूसरे assessment of learning, प्लस आपका है, आप आपका यहाँ पर CCS, CCE, ठीक है, continuous comprehensive evolution, यह आपकी full phone भी पूछी जाती है, यह आपका पर 4 topic है, इन 4 हो को याद करना है, ठीक है, एक और आपका यहाँ से पूछ ले जाता है, assessment as learning, as learning से भी question बन जाता है, इन 4 हो को ही बहुत ही detail में, प्लस आपका एक, एसी में आपको trick बता असिस्मेंट, असिसिंग लर्निंग अचीवमेंट, तो यह आपका पैडगोजी के टाइप के आगए, ठीक, इसमें क्रिटिकल थिंकिंग के बात की जाएगी, कैसे बच्चा जो है, खुद के अचीवमेंट को एसिस करेगा, इनहेंस करना है लर्निंग को, किस परकार के कोशन आप फॉर्मरेट करोगे, यह साइज चीजे इसमें पूछी जाती है, ठीक है, चलिए, यह आपका important नहीं है, क्योंकि आपका pedagogy में हो जाएगा, ठीक है, important है, लेकिन यह आपका यहापर pedagogy में हो जाता है, जब कोशन के practice करोगे ने, यह आपको automatic हो जाएगी, आपको इसके लिए आपके पांच कोशन ठीक है तो इसे टोटल मिला कर जो आपको इतना लंबी कहानी लिखी हुए है यह छोड़ो बस याद रखना इसमें कुछ भी पूछ लेगा जो आपके यहाँ पर डाइवर्स बैक्ग्राउंड वाले बच्चे उन्हें कैसे पढ़ाओगी उनके डिस एड्वांटिस्ट क्या है उन्हें प्रोब्लम कहां पर होती है आपको कैसे समश्या को दूर करना है जो बच्चों की नीड है उन्हे कैसे देखोगे लर्णिंग डिफिकल्टीस से एक कोशन बनता है इंपैरिमेंट से एक कोशन बना था इस बार ठीक है डिस्लैक्स पूछले जादा है डिस्ग्राफिय पूछ लिए जाता है वो आपके लर्णिंग डिसिबल्टीस यहाँ पर आजाएगी आगे आपका है इतना भी मत सोचना बहुत बड़ा सालेबस बहुत छोटा है ठीक है दो मन्त है दो मन्त से ज़्यादा है अराम से आपका हो जाएगा आगे बात करेंगे आपके आपका पर से सोचते है और अगर बच्चे फेल हो जाते है तो इसमें जो गलती है वो स्कूल की है इसकूल ने अच्छे से जो है नहीं पड़ाया और यही आपको मान की चलना है कि बच्चे भगवान है वो सारी गलती स्कूल की टीचर की होती है अगर बच्चा फेल हो रहा है यह अपने बहुत फोकस होता है, ठीक है, यहां से question बनेगी, आगे आपका यहीं बता है कि बच्चे जो है, एक problem solver है, किसने का आता, बच्चे जो है, कोज करता है, कोज करता है, वाला point बहुत जादे दिया जाता है, सीधा question बनता है, ठीक है, ऐसे है आपका यहांपर, इसमें पूछ ल learning, यह question बन जाता है, और आपका factors पूछे जाते हैं, जो आपके learning, personal और environment, यह आपका यहांपर बन जाएगा, जो आप यह पढ़ोगे, ठीक है, जो आप यहांपर पढ़ोगे, heredity और environment, यह आपका हैंपर cover हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपका हैंपर complete होता है, 30 number, 30 number CDP के, और यह जो आप pedagogy देख रहे हो ना, यह आपको बाकी subject में help करेगी, और pass भी कराएगी, याद रखना है, यह ना सिर्फ help करेगी, बलकि pass भी कराएगी, तो CDP सबसे ज़्यादा focus में रखनी है, सबसे ज़्यादा important, आपकी CDP है, इसे बहुत अच्छी से cover करो, साथ ही साथ जो आपके आपर PYQ है, उन्हें जरूर करना है, ठीक है, PYQ की डेली 8 बजे मैं classes लेती हूँ, तो 8 बजे आप सभी को जुड़ना है, और यह आपका paper first का complete syllabus में आपको बताया, ठीक है, अगर आपकी बाकी बात करें, बाकी बैसे मेरे subject नहीं है, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देती हूँ, mathematics भी आपका 30 नंबर काएगा, 15 नंबर के कोशन आजाएंगे math के, और 15 नंबर के आपकी pedagogy आजाती है, ठीक है, यह आपके pedagogy के topic है, यही पढ़ने है, इसके अलावा नहीं पढ़ना, आगे आपके हाँ पर environment, environment में 30 नंबर का आजाएगा, 15 नंबर के ज ही, जो मैं आपको CDP कर रहा हूँगे, वासे cover हो जाएगी, आगे आपकी language, language की classes में आपको daily कराती हूँ, syllabus की according ही करा रही हूँ, तो जाकर जरूर चेक कर लेना, ठीक है, आपके पैसिस में हम discuss कर चुके है, आपकी जो pedagogy की class है, आपकी आज भी हुई है, कल भी हुई है, तो जादे important classes है, देखना, सिर्फ यह भी करोगे, तो language में आपके कम number नहीं आने वाले है, ऐसे language 2 है, same है, ठीक है, तो यह आपका यहाँ पर total 800 number का paper हो गया, paper first के हम बात कर रहे थे, ठीक है, paper first, कल हम बात करेंगे, आपकी paper 2 की, paper 2 का detail में syllabus जानेंगी, ठीक है, यह आज का आपका paper first था, यही syllabus पढ़ना, इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना, अगर CTAT आपको पास करना है, syllabus के साथ जाओ, देखो, 3 point में बता रही हूँ, syllabus plus PYQ, बहुत जादा important है, एक बार को syllabus थोड़ा छोड़ दो, लेकिन PYQ नहीं छोड़ने, plus आपका revision, ठीक है, जो अप भी एकजाम आपको पास करना है, बाकि डेली आट बजे किलासी होती है, जूड़ सकते हो, पेड कोर्स में इन्रोल करना चाहते हो, तो पेड कोर्स में इन्रोल कर सकते हो, नो सो निन्यान में रुपे मातर आपकी फीस है, जिसमें paper first, paper two, दोनों आपको दिया जाएगा, तो झाल, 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